आदाब नाज़रीन, Growing Kashmir लाइव में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मीर उमर और आप सबको आज इंडिपेंडेंस डे की शुभकामनाएं। नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ भाजपा के जनरल सेक्रेटरी जो जेके देखते हैं, मिस्टर Ashok Koul साहब, ये हमारे साथ इस टाइम पे मौजूद है। अशोक साहब, पहले तो हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं इंडिपेंडेंस डे के हवाले से।
धन्यवाद, धन्यवाद। आपको भी मेरी ओर से बहुत बहुत शुभकामनाएं।
अशोक जी, मैं जानना चाहता हूँ कि किस तरह का आज माहौल रहा, पूरे अगर जम्मू कश्मीर की बात करें तो किस तरह से आज इंडिपेंडेंस डे को मनाया गया?
देखिए, ये विशेष था आज पचहत्तरवां सेवेंटी फिफ्थ हमारा आज़ादी का आज पर्व था। इस पर्व को सब लोगों ने और सब जगह इसको मनाया। कश्मीर में भी जो मुझे अभी तक का समाचार मिला है कि अनेकों अनेक स्कूलों में, अनेकों अनेकों ब्लॉक डेवलपमेंट के जो ऑफिसेज थे उनमें डिस्ट्रिक्ट डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स पर और ये जो हमारे जोन्स होते हैं उन जोन्स के हेडक्वार्टर पर बड़ी धूमधाम से इस कार्यक्रम को मनाया गया। मैं कल बांडीपुर से आया तो बांडीपुर से होते हुए मैंने देखा जगह जगह लोग तैयारी कर रहे थे इसके लिए। इस पचहत्तरवें योम दिवस के अवसर पर मैं, आज़ादी के इस दिन पर मैं सभी देशवासियों को और विशेषकर कश्मीर के सभी लोगों को और मैं बधाई देता हूँ, मुबारकबाद करता हूँ कि आज ये हमारा पचहत्तरवां योम दिवस है और इसको हमने खूब ज़ोर शोर से मनाया और सारे हिंदुस्तान में मनाया गया और जम्मू कश्मीर में भी और विशेषतर कश्मीर में भी इसको बड़ी अच्छी तरह से मनाया गया।
अशोक जी, मैं जानना चाहता हूँ कि किस तरह का चेंज आपको नज़र आ रहा है कि जो इससे पहले यहाँ कश्मीर में सरकारें होती थी, जो आज का दिन जो मनाया जाता था, आपको कितना जो फ़र्क है आपको आज नज़र आ रहा है आज के दिन के हवाले से?
चेंज तो सामने दिख रही है। लोग अंदर से चाहते हैं कि हम आज़ादी का दिन मनाएं, लोग अंदर से चाहते हैं कि हम इस पर जश्न करें और वो दिखता है लोगों के दिलों में भी और लोगों के ज़ुबान पर भी दिखता है। मैंने अनेक जो राष्ट्रीय गान के, जनगण मन के जो मैंने यहाँ के बच्चों के बच्चों के और स्वर सुने हैं और मैंने देखा कि वो हृदय से, अपने दिल से उसको गा रहे थे। कोई ऐसा नहीं था कि उनके ऊपर कोई ज़बरदस्ती थी या उनके ऊपर कोई बड़ा ज़ोर था। एक वायरल हुआ है, एक हमारे गांदरबल के तीन बच्चियां वो जो बोल रही हैं, आप देखिए उसके स्वर, उसके बोल देखें कि कितने खुले मन से उसको बोल रहे हैं। और ऐसा मुझे सारे आज कश्मीर में सब लोग इसमें लगे हुए हैं, सब लोग इसको मना रहे हैं और ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन है।
आज जगह जगह तिरंगे झंडे लगे हैं, जगह जगह तिरंगे झंडे लोग यहाँ के फहरा रहे हैं। तो एक बहुत बड़ा बदलाव जो आज से दो साल पहले, तीन साल पहले हम देखते ही नहीं थे, आज ये सारा बदलाव ये दिखाई दे रहा है। ये बहुत अच्छी बात है और मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग भी सारे देश के साथ आगे जा रहे हैं।
अशोक जी, जैसे कि देखा जा सकता है कि आप एक बहुत ही बड़ी जिम्मेदारी का काम अभी निभा रहे हैं कश्मीर के हवाले से। अगर मैं बात करूं तो आज के दिन के हवाले से आप क्या भेंट देना चाहेंगे कश्मीर के अवाम के लिए?
नहीं, आज के दिन की क्या भेंट है, भेंट तो उन लोगों ने चढ़ाई है जो हमारी इस आज़ादी के लिए शहीद हुए। आज कईयों के नाम हमारे एलजी साहब ने गिनाए अपने भाषण में। ऐसे सब लोग जो पैरामिलिट्री फोर्सेस हैं, सिक्योरिटी के फोर्सेस हैं, हमारे जम्मू कश्मीर के पुलिस के लोग हैं, जिन्होंने यहाँ की भेंट, अपने शरीर को, अपने आप को भेंट चढ़ा दिया है। हम तो ये चाहते हैं कि देश के लिए, समाज के लिए, कौम के लिए हमको जीना सीखना है, हम कौम के लिए जिएं। यही एक बहुत बड़ी भेंट आज के दिन हम दे सकते हैं अपने अपनी ओर से और अपने समाज को दे सकते हैं।
सर, आने वाले तीन साल में हम कश्मीर को कहाँ पे देखेंगे? क्योंकि बहुत सारी ऐसी पॉलिसीज़ स्टार्ट हो रही हैं, चाहे वो फिल्म को फिल्म पॉलिसी को लेकर हो, एजुकेशन को लेकर हो या एम्प्लॉयमेंट के हवाले से हो, तो बहुत सारी ऐसी पॉलिसीज़ अभी जो है इनिशिएट हो रही हैं कश्मीर में। तो आप कहाँ पे देखते हैं कि तीन साल के बाद जो कश्मीर का जो हिसाब होगा वो कहाँ पे पहुंचा? हालांकि जम्मू कश्मीर के दोनों की बात अगर हम करें।
बदकिस्मती ये जो पिछले दो साल कोविड में गुजर गया, कोविड में बीत गया, इसके कारण काफ़ी बड़ी विकास की यात्रा हमारी थम गई है। वो तो सारे देश भर में ही थम गई है, लेकिन मोटे तौर पर आप देख रहे हैं कि जहां हमारे तीन मेडिकल कॉलेज हैं, आज आज सात और हो गए हैं। जहां हमारा एक स्कीम्स था, वहां आज हमारे दो दो एम्स हो गए जम्मू कश्मीर में। अब सात मेडिकल कॉलेज जब शुरू हो जाएंगे, पांच तो शुरू हो हुए हैं, दो अभी शुरू होने वाले हैं, हंदवारा और उधमपुर वाला, ये जब शुरू हो जाएंगे तो आप देखिए कि जब आप यहाँ 400 बच्चों को एमबीबीएस कराते थे, आज आप 1200 बच्चों को एमबीबीएस कराएंगे।
उधमपुर को बिल्कुल सही।
पाँच साल के बाद 1200 बच्चे एमबीबीएस करते हुए निकलेंगे, तो एक बहुत बड़ा बदलाव हम सबको दिखा दिखेगा। लेकिन बदकिस्मती ये रही कि ये जो दो साल हमारे कोविड के गुजरे हैं, इन दो सालों में हर जगह जो रफ्तार थी डेवलपमेंट की, विकास की, वो धीमी हो गई है। लेकिन जम्मू कश्मीर विशेष तौर पर आज भी प्रधानमंत्री जी ने उसका जिक्र किया अपने संभाषण में लाल किले से, तो जम्मू कश्मीर में और अच्छी तरक्की होगी, ऐसा
डेवलप है।
लगता नहीं है ऐसा होगा।
जी, मैं आखिरी सवाल आपसे जानना चाहूँगा कि बेरोज़गारी के हवाले से, क्योंकि भाजपा ने स्टार्ट से मंशूर रखा कि हम जम्मू कश्मीर को उस नज़र से देख रहे हैं कि यहाँ पे जो अनएम्प्लॉयमेंट का इशू है वही सबसे एक मेन जड़ है हर एक इशू की, तो अनएम्प्लॉयमेंट को कैसे आप इरेडिकेट करने वाले हैं, क्या प्लान बनाया गया है आज के दिन के हवाले से, जो मैं जानना चाहता हूँ।
देखिए, अभी तेईस हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट जम्मू कश्मीर में आ रहा है। इस तेईस हज़ार करोड़ में करोड़ में ग्यारह हज़ार करोड़ यहाँ है और बारह हज़ार करोड़ जम्मू में है। और हमारे सरकार का ये मानना है कि ये पचास हज़ार करोड़ तक का इन्वेस्टमेंट यहाँ इंडस्ट्रीज़ का आने वाला है। और सरकार ये मानती है कि दस लाख एम्प्लॉयमेंट के एवेन्यू जनरेट हो जाएंगे हमारे जम्मू कश्मीर में। तो मुझे लगता है कि ये जितनी जल्दी और जितना आहिस्ता आहिस्ता हमारी इंडस्ट्रीज़ का यहाँ बढ़ेगा, उतनी जल्दी उतना ही एम्प्लॉयमेंट भी हमारी दूर हो जाएगी। और दूसरी सबसे बड़ी बात है कि ये जो टूरिज़्म है, ये टूरिज़्म भी जम्मू कश्मीर में फलने फूलने वाला है। टूरिज़्म के कारण भी आप देखेंगे कि बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट के एवेन्यूज जनरेट हो जाएंगे। आप अभी देखिए, थोड़ा बाहर निकलिए, जो यहाँ के टूरिस्ट स्पॉट्स हैं, चाहे वो पहलगाम है या चाहे गुलमर्ग है, चाहे सोनमर्ग है, तो लोग बहुत बड़ी संख्या में वहाँ आ रहे हैं। आज के दिनों में भी आ रहे हैं। अभी मैं गुरेज़ गया था, मैं कल गुरेज़ से आया हूँ, तो पहली बार गुरेज़ के लोगों ने, वहाँ के एडमिनिस्ट्रेशन ने मुझे बताया कि यहाँ टूरिस्ट आ रहा है, वहाँ इंफ्रास्ट्रक्चर वो उस हिसाब से बना रहे हैं। टूरिज़्म बढ़ेगा तो यहाँ की डेवलपमेंट, यहाँ का एम्प्लॉयमेंट जनरेशन भी बहुत तेज़ गति से बढ़ेगा।
सर, आखिर में इस इंटरव्यू में आपका मैसेज चाहता हूँ पूरे हिंदुस्तान के लिए और जम्मू कश्मीर के लिए।
नहीं, हिंदुस्तान के लिए आज तो मोदी जी ने एक नई बात कही है कि जहां हम कह रहे थे कि सबका विकास, सबका
सबका साथ, सबका
साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, और आज उन्होंने कहा सबका प्रयास।
प्रयास।
हम सब लोगों ने मिलकर, हम सब लोगों ने अपने प्रयास से इस देश को आगे बढ़ाना है। मेरी तो यही आज सारे देशवासियों को और विशेषकर जम्मू कश्मीर में और कश्मीर के लोगों को यही है कि हम अपने आप को देश के लिए समर्पित करें, देश के लिए काम आ जाएं, देश के लिए काम करें। देश के लिए हम काम करेगा, देश भी हमारी चिंता करेगा। तो मेरी यही अपील है, मेरा यही आज संदेश है कि हम देश के लिए काम करें, देश की भलाई के लिए काम करेंगे, उसी में हमारी भी भलाई होगी।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बात करने के लिए। नाज़रीन, आप इस टाइम पे लाइव में हमारे साथ जुड़े थे और हमारे साथ भाजपा के J&K Jammu जो जनरल सेक्रेटरी हैं मिस्टर Ashok Koul साहब, तो इन्होंने आखिर में इतना ही कहा कि हम अगर आगे बढ़ना चाहते हैं तो ज़रूरत मेन इस बात की है कि हम सबको अपनी कौम को, अपने मुल्क को आगे बढ़ाना चाहिए, तभी हम किसी मुकाम पे पहुंच सकते हैं। Growing Kashmir के लिए मीर उमर, श्रीनगर।